नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हरीश और आप देख रहे हैं Electronics Verma. तो दोस्तों, आज मैं जो है एक bluetooth module लाया हूँ और इस bluetooth module के इतने फ़ायदे हैं कि आप भी जान के हैरान हो जाएंगे, क्योंकि यहाँ पर अभी तक ये नया आया है मार्केट के अंदर और बहुत ही कम वीडियो मिलेगी इसकी आपकी देखने के लिए। तो मैं दोस्तों इसका डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा, वहाँ से जाके आप इसे परचेज़ कर सकते हैं। मैं इसके आपको फ़ायदे बताता हूँ कि इसके जो फ़ायदे हैं वो क्या-क्या हैं। यहाँ पर देखिए, पहले मैं आपको दिखाता हूँ ये किस तरीके से हमें मिलता है। तो यहाँ पर मैं पहली, आ, पहली बार आपको दिखा रहा हूँ इसमें अपने चैनल पे। ये देखिए, देखिए अगर ये देखने में आपको सही लगता है तो एक वीडियो को ज़रा लाइक कर दें दोस्तों। अब देखिए मैं इसकी खासियत बताता हूँ, इसमें आपको क्या-क्या बेनिफिट मिल जाएगा और आप इसे कहाँ-कहाँ यूज कर सकते हो। देखिए इसमें पहली बात तो यह है कि इसके अंदर आपको bluetooth मिलता है, bluetooth है इसके अंदर। आपको यहाँ पर कोई भी बैटरी को यहाँ से चार्जिंग भी कर सकते हैं। बैटरी के कनेक्शन आपके ये रहे, देखिए ये माइनस हो गया, ये प्लस हो गया। और यहाँ पर आउटपुट भी ले सकते हैं इससे, लेकिन हाँ आउटपुट आप वही ले सकते हैं इससे कोई भी अदर एम्पलीफायर चलाने के लिए। ये वो वाला आउटपुट है, यहाँ पर आप डायरेक्ट स्पीकर कनेक्ट नहीं करेंगे। ये आपका आउटपुट जो है ये किसी एम्पलीफायर में कनेक्ट करने के लिए, चाहे आप यहाँ पर सोल्डिंग से भी कर सकते हैं और चाहे तो आप यहाँ पर जैक से भी कर सकते हैं। ये 3.5 पॉइंट mm का जैक आपको यहाँ पर मिल जाता है। अब यहाँ पर इसके फ़ायदे क्या क्या है मैं आपको बताता हूँ। देखिए अगर आप ये वाला मॉड्यूल ले लेते हैं, देखिए अगर आपके पास कोई ऐसा एम्पलीफायर या होम थिएटर है, आपको इस तरीके का bluetooth लेना होता है। पहले आप इसको चार्जर में लगाते हैं, फिर ये वाला ऑक्स यहाँ लगाते हैं और ये वाला ऑक्स जो है आप किसी भी ऐसे डिवाइस में लगाते हैं, जैसे कि आपका कोई नॉर्मल एम्पलीफायर है या नॉर्मल होम थिएटर है जो विदाउट bluetooth है, तो आपको उसको bluetooth बनाने के लिए इस तरीके का एक bluetooth डिवाइस लेना होता है। लेकिन वहाँ पर क्या होगा, आपको इसका लेने के लिए कोई ज़रूरत नहीं है, आप सिर्फ ये वाला मॉड्यूल ले सकते हैं। यहाँ पर आप इसके अंदर अगर बैटरी भी नहीं लगाएंगे तो भी ये काम करेगा। सिर्फ यहाँ पर आपको चार्जर लगाना है और यहाँ से आपको ऑक्स लीड लगानी है इस तरीके से। ये देखिए यहाँ पर ये इस तरीके से आपकी लीड लग जाएगी, ये आपकी होम थिएटर या एम्पलीफायर में चली जाएगी और यहाँ पर आप चार्जर लगा के अपना कोई सा भी डिवाइस जो है वो bluetooth वाला बना सकते हैं। और इसका दूसरा फ़ायदा बताता हूँ आपको। कभी-कभी क्या होता है, बहुत से भाई जो है एक चालीस छप्पन मॉड्यूल और हमारी जो बीटी वाली चिप है, इन दोनों को कनेक्शन इस तरीके से जोड़ देते हैं, क्योंकि उनको भाइयों को कोई भी bluetooth सिस्टम ऐसा बनाना होता है जिसमें उनको बैटरी भी चार्ज करना होता है और bluetooth module से कनेक्टिंग भी करना होता है। लेकिन वहाँ पर ये दोनों चीज़ के अंदर ही सक्सेसफुल है। इसके अंदर बैटरी चार्जिंग मॉड्यूल भी लगा दिया गया है और इसके अंदर bluetooth चिप भी पहले से ही लगी हुई है। और दूसरी चीज़ इसके अंदर कि यहाँ पर आपको bluetooth मिलता है थ्री पॉइंट ज़ीरो और यहाँ पर आपको इस वाले मॉड्यूल में जो bluetooth मिलता है वो मिलता है 5.1 bluetooth, यानी कि इसकी जो कनेक्टिविटी है वो 5.1, इसका जो मॉडल नंबर है वो 5.1 के नाम से मशहूर है। और यहाँ पर जो है आप वेबसाइट पे भी चेक कर सकते हैं। और जो इसका bluetooth है वो है 5.1।
तो यहाँ पर ये इस चीज़ के अंदर बहुत बढ़िया है। अब देखिए इससे क्या है, अगर आप कोई नॉर्मल अपन आपके पास जो हेडफोन है, नॉर्मल हेडफोन है, तो उसको भी उसके अंदर भी ये लगा के आप जो है उसे bluetooth में कन्वर्ट कर सकते हैं। अगर यहाँ पर आप कोई एयरफोन भी चलाएंगे तो वो भी काम करेगा। सिर्फ यहाँ पर आपको चार्जर लगाना है और आप जो एयरफोन चलाएंगे वो भी एयरफोन भी आपका काम करेगा। और नॉर्मल अगर कोई आपके पास ऐसा एम्पलीफायर है जो bluetooth में नहीं है तो एम्पलीफायर के अंदर भी कनेक्ट करके आप इसको बिना वायरिंग के bluetooth से चला सकते हो। सिर्फ यहाँ पर आपको चार्जर लगाना है और यहाँ पर आपको ऑक्स लीड लगानी है एम्पलीफायर की या bluetooth की, और या आप यहाँ पर किसी भी एम्पलीफायर की या होम थिएटर की लीड को लगाएंगे और एकदम बढ़िया कनेक्ट होके और आपका जो वो एम्पलीफायर है वो वर्किंग में आ जाएगा। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और बेल का आइकन को ज़रूर दबाना, क्योंकि मैं आगे भी आपके लिए ऐसी ही जानकारी लाता रहूँगा। और दोस्तों इसकी मैं आपको एक टेस्टिंग और दिखा देता हूँ कि यहाँ पर यह है कि अगर आप चार्जर लगाएंगे, बैटरी लगाने की ज़रूरत नहीं है, फिर भी ये काम करेगा, और अगर आप बैटरी भी लगा देंगे तो भी ये काम करेगा। तो यहाँ पर मैं इसके अंदर एक एयरफोन चला के दिखाता हूँ आपको कि किस तरीके से वर्किंग करेगा। तो यहाँ पर हम मैं इसके कनेक्शन कर लेता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ, तो टेस्टिंग भी दिखाता हूँ। तो सबसे पहले हम यहाँ लगाते हैं चार्जर। ये चार्जर मैंने लगा दिया। तो यहाँ पर देखिए एक ब्लू कलर की लाइट जो ब्लिंक हो रही है। तो हम यहाँ पर क्या करते हैं, पहले bluetooth को कनेक्ट करते हैं। तो यहाँ पर हम मैं bluetooth को ये देखिए ऑन कर लिया। bluetooth ऑन करने के बाद देखिए सर्चिंग चालू हो गया। और यहाँ पर देखिए ये लिखा है एक्स डब्लू, तो इसको हम कनेक्ट कर लेते हैं। ये देखिए, तो ये कनेक्टिंग भी बहुत जल्दी हो जाता है। देखिए जब ये कनेक्ट हो जाएगा ना तो इसकी लाइट जो ब्लिंक करना है वो बंद हो जाएगी। अब हम यहाँ पर क्या करते हैं, यहाँ पर मैं कोई भी सॉन्ग को प्ले करता हूँ। ये हो गया हमारा सॉन्ग प्ले। यहाँ पर मैंने साउंड भी फुल कर दिया। अब मैं क्या करता हूँ, इसके अंदर जो है ना दोस्तों, ये हमारा सॉन्ग तो देखिए चल रहा है। अब मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, ये एयरफोन लगा लेता हूँ। ये मैंने एयरफोन लगा लिया। अब यहाँ पर देखिए मैं इसको थोड़ा सा फॉरवर्ड कर देता हूँ। अब देखिए मैं आपको ये वाला सॉन्ग सुनाता हूँ। यहाँ पर ये देखिए मैं लीड को जो है माइक में लगा देता हूँ। तो आपने देखा इस तरीके से ये bluetooth काम करता है। अब यहाँ पर क्या है, अगर आप इस चार्जर को लगा के यहाँ पर कोई होम थिएटर को भी या किसी एम्पलीफायर को भी कनेक्ट कर देंगे तो वो भी काम करेगा। तो इसी तरीके से ये मॉड्यूल दोस्तों बहुत बढ़िया है और आप भी जाके इसे जल्दी से परचेज़ करें। तो दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लगा हो, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल का आइकन को ज़रूर दबाएं, क्योंकि आगे भी आपको ऐसी ही जानकारी मिलती रहेगी।